अस्सलाम dear students, I am your computer teacher. उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। तो आप लोगों का जो है बीएससी का सेकेंड ईयर चल रहा है, तो इसमें आप लोगों का जो कोर्स है उसके बारे में थोड़ा सा पता कर लेते हैं। थोड़ा सा बता देता हूँ मैं आपको कि आप लोगों को ये जो कोर्स है ना, कंप्यूटर की बुक है, ये आप लोगों की दो चीज़ों पे डिवाइड है, ठीक है। थर्ड ईयर में आप लोगों ने पढ़ा था कि हमारे पास नेटवर्किंग की उन्होंने आपने कुछ पढ़े थे हमारे पास टॉपिक्स, नेटवर्किंग का थोड़ा सा कॉन्सेप्ट लिया था, नेटवर्किंग के पोर्शन पढ़ा था, और उसके अलावा आपका प्रोग्रामिंग का पोर्शन था जो कि हमारे पास सी प्लस प्लस की प्रोग्रामिंग थी। अब जो हमारे पास आपके फोर्थ ईयर में है सिलेबस, उसमें हमारे पास, उसमें भी हमारे पास दो पार्ट्स हैं, दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। एक हमारे पास डी बी एम एस का कोर्स है, सेकंड हमारे पास है एच टी एम एल का, जिसमें आप लोग वेब डिज़ाइनिंग सीखेंगे। डी बी एम एस में हम लोग देखेंगे कि हम किस तरह रिकॉर्ड्स को, मतलब कि काफ़ी ज़्यादा रिकॉर्ड को, बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में हमारे पास रिकॉर्ड हो तो उसको हम किस तरह मैनेज करके टेबल्स और रो की फॉर्म में लिख सकें, मतलब कि रोज़ और कॉलम्स की फॉर्म में एक टेबल बना के लिख सकें। तो हमारे पास जो कोर्स है उसका नाम है हमारे पास डी बी एम एस, मतलब कि डेटाबेस बनाने हैं, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम है हमारे पास जो कोर्स का नाम है। आप लोगों का टोटल हंड्रेड मार्क्स का पेपर होगा, जिसमें आपकी फोर्टी मार्क्स का होगा आपका डी बी एम एस का पोर्शन, फोर्टी मार्क्स का आपका पोर्शन होगा जो एच टी एम एल का, और ट्वेंटी मार्क्स का आपका प्रैक्टिकल होगा। तो चलते हैं अपने लेक्चर नंबर वन की तरफ, जो कि है हमारा चैप्टर नंबर वन भी है, और चैप्टर नंबर वन का नाम है हमारे पास इंट्रोडक्शन टू डेटाबेस, मतलब कि इसमें आपको डेटाबेस का थोड़ा सा ओवरव्यू दिया जाएगा। जो हमारे पास चार लेक्चर है ना, उसमें हम पहले चार लेक्चर्स, उसमें हम सिर्फ डी बी एम एस का इंट्रोडक्शन पढ़ेंगे, मतलब कि डी बी एम एस होता कि उसके बाद हम अपने न्यू सिलेबस की तरफ, अपने सिलेबस की तरफ मूव करेंगे। इंट्रोडक्शन ये भी आपके कोर्स कंटेंट का हिस्सा है, आप लोगों को ये भी याद करना है। उसके अलावा हम लोग जो होगा आगे वो हम चार चैप्टर, चार लेक्चर्स के बाद हम लोग डिस्कस करेंगे। तो चलते हैं हम अपने पहले लेक्चर की तरफ। हमारा जो कोर्स के कंटेंट हैं, हमारे इस चैप्टर के कंटेंट हैं, सबसे पहले आप लोग डाटा के बारे में पढ़ेंगे कि डाटा होता क्या है, फिर हम उसमें इंफॉर्मेशन का देखेंगे, ये आप लोगों ने ये दोनों चीज़ें पढ़ी हुई हैं। उसके बाद हम देखेंगे डाटा और इंफॉर्मेशन के दरमियान हमारे पास डिफरेंस क्या है, मेटा डाटा क्या होता है, फाइल प्रोसेसिंग सिस्टम क्या था हमारे पास, डाटाबेस क्यों बनाया गया, फिर डाटाबेस आया हमारे पास, डाटाबेस क्यों बनाया गया, इसकी वजह क्या थी हमारे पास, डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम क्या होता है, कंपोनेंट्स उसके क्या होते हैं इन्वायरमेंट के, डाटाबेस की अप्रोच क्या होती है, उसके अलावा एप्लीकेशन प्रोग्राम हम कौन कौन से यूज़ करें इसके अंदर। उसके अलावा हमारे पास ये भी आ जाता है कि डाटाबेस और जो है इसकी रेंज क्या है, डाटाबेस एप्लीकेशंस की रेंज क्या है, कि मतलब कितनी रेंज तक का डाटा हम लोग इसमें स्टोर करवा सकते हैं और कितनी रेंज तक के डाटा को हम इसके अंदर सेव करवा सकते हैं। उसके बाद हमारे पास टाइप्स ऑफ यूज़र आ जाएंगे कि कितनी तरह के यूज़र्स इसे यूज़ करते हैं। उसके बाद हमारे पास आ जाएगा रेंज ऑफ डाटाबेस, मतलब कि डाटाबेस की एक रेंज देखेंगे हम लोग कि इसकी रेंज कितनी वास्ट है। तो चलते हैं हम अपने लेक्चर की तरफ। हमारे पास लेक्चर नंबर वन है, जिसमें हम लोग डिस्कस करेंगे कि हमारे पास डाटा क्या होता है और इन्फॉर्मेशन क्या होती है। इसमें हमारे पास दो क्वेश्चन राइज होंगे, explain data and information with example, और हमारे पास इन दोनों का डिफरेंस आ जाएगा।
ये बिल्कुल बेसिक चीज़ें हैं, ये आप लोगों ने पहले भी पढ़ी हुई होंगी। हमारे पास जो डाटा होता है ना वो होता है, इसकी डेफिनेशन है हमारे पास a collection of raw facts and figures, मतलब कि एक ऐसा collection raw facts and figure का मतलब कि ऐसा डाटा जो हमारे पास मीनिंगलेस फॉर्म में होता है। कोई भी ऐसा डाटा हो जो हमारे पास मीनिंगलेस फॉर्म में हो, मतलब कि बहुत ज़्यादा हमें डाटा दिया गया हो, उसकी समझ ना आ रही हो कि ये डाटा किस चीज़ का लिखा हुआ है। मतलब कि हम एक एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे कि आपको एक टास्क दिया जाता है कि जैसे आप डिफरेंट क्लास में जाके, सेकेंड ईयर की क्लास में जाके आप स्टूडेंट से नंबर पूछें, हर सब्जेक्ट के नंबर पूछ लें तो और उनका नाम पूछ लें, ठीक है। आप हर सब्जेक्ट के नंबर तो लिखा है लेकिन आपने उसके ऊपर सब्जेक्ट का नाम नहीं लिखा कि ये किस सब्जेक्ट का नंबर है या जो भी है, ठीक है। आप वैसे ही उठा के डाटा ले आए हैं। तो इसका मतलब ये है कि हमारे पास डाटा तो आ गया है लेकिन वो हमारे पास ऑर्गेनाइज डाटा नहीं है, वो एक मीनिंगलेस फॉर्म में है, हमें पता नहीं लग रहा कि किस सब्जेक्ट के कितने मार्क्स हैं। तो ये हमारे पास डाटा की एग्जाम्पल है, ठीक है। हमारे पास क्या होता है इसमें, इसकी एग्जांपल हमें कुछ दी गई है। इसमें ऑब्जेक्ट होता है, मतलब कि एक पर्सन का डाटा हो सकता है, किसी ऑर्गेनाइजेशन का डाटा होता हो सकता है, किसी इवेंट का डाटा हो सकता है या अदर थिंग्स हो सकती हैं हमारे पास इसमें, ठीक है। डाटा हमारे पास किन फॉर्म्स के अंदर होगा, टेक्स्ट की फॉर्म में होगा, मतलब कि हमारे पास जो भी हम टेक्स्ट वगैरह राइट करते हैं, अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह फाइल बनाते हैं, वो हमारे पास टेक्स्ट की फॉर्म में डाटा होगा। उसके अलावा नंबर की फॉर्म में हमारे पास कौन सा डाटा होगा, जो हमारे पास न्यूमेरिक फॉर्म में डाटा, मतलब कि हमारे पास zero one two three four जितने भी हमारे पास नंबर्स आ जाते हैं उनकी फॉर्म में जितना भी डाटा होगा वो हमारे पास नंबर डाटा होगा। इमेज डाटा, जैसे कि हमारे सिस्टम के ऊपर इमेजेस वगैरह चलती हैं, हमारे पिक्चर्स वगैरह चलती हैं, वो हमारे पास इमेज डाटा हो जाएगा। साउंड की फॉर्म में, मतलब कि ऑडियो फॉर्म में आपके पास एक जब चीज़ आ रही हो ऑडियो फॉर्म के अंदर, तो वो हमारे पास एक डाटा है, साउंड डाटा। वीडियोज़ हैं आपके पास, वीडियोज़ चलती हैं, मूवीज़ रन करवाते हैं आप लोग, तो वो हमारे पास वीडियो डाटा है। Process to procedure meaningful information, मतलब कि हमारे पास ये जो होती है डाटा होता है ना, हमारे पास ये मीनिंगलेस फॉर्म होती है, इसमें हमें पता नहीं लगता कि ये डाटा किस चीज़ का हमने कलेक्ट किया हुआ है या जो भी है, उसको हम फिर प्रोसेस करते हैं तो फिर वो हमारे पास इंफॉर्मेशन बनती है। हमारे पास डाटा की इन्फॉर्मेशन, हमारे पास डाटा की इंपॉर्टेंस क्या है, give view of current and past activities और history related to rise and fall of an organisation. मतलब कि डाटा हम इसलिए कनेक्ट कलेक्ट करते हैं ताकि हमें जो प्रेजेंट एक्टिविटीज़ हैं हमारी ऑर्गेनाइजेशन की और पास्ट एक्टिविटीज़ हैं, इनकी हिस्ट्री के बारे में पता लग जाए कि कब कहाँ ग्रोथ हुई थी, कब हमें लॉस हुआ था, कब हमें प्रॉफिट हुआ था। Help an organisation in making decision for future activities, मतलब कि जब भी किसी कंपनी ने फ्यूचर के लिए डिसीजन लेना होता है ना, वो एक डाटा निकालता है। वो डाटा इस तरह का हो सकता है कि वो पिछली सारी फ्लो चार्ट्स वगैरह निकाल लेगा, वो पिछली सारी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स अपनी निकाल लेगा तीन से चार साल की फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को देखेगा, वो सारा उसने डाटा कलेक्ट कर लिया है, ठीक है। उस डाटा को कलेक्ट करने के लिए फिर आगे जब डाटा को तीन से चार साल का पुराना डाटा को हमने कलेक्ट कर लिया है, फिर हमने अगले साल की कोई ना कोई अपनी फ्यूचर एक्टिविटी के लिए फ्यूचर गोल सेट करना है कि हमने इस मुताबिक चलना है तो हमें प्रॉफिट होगा। पिछले तीन से चार सालों का हमें एनालिसिस करना पड़ेगा, उसके बाद हमें पता लगेगा कि हमने किस साइड पे जाना है, तो हमारे पास वो जो होगा वो उससे बोलेंगे कि ये हमारे पास डाटा की इंपॉर्टेंस है।
उसके बाद हमारे पास डाटा की एग्जांपल दी गई है, जैसे कि ये देखें आपके पास एक टेबल दिया गया है, इसमें हमारे पास नाम लिखे हुए हैं सलीम, बाबर, अमानत और सलमा। और यहाँ हमें ये देखें सिंपल नंबर्स लिखे हुए हैं, हमें ये नहीं पता लग रहा कि ये नाम किस चीज़ के हैं या ये मार्क्स हैं या ये नंबर, ये किस चीज़ के हमें नंबर लिखे हुए हैं, अमाउंट लिखी हुई है कुछ, ये हमें इससे बिल्कुल अंदाज़ा नहीं हो रहा है। ये हमारे पास एक डाटा है, ठीक है। The list of name and number represent data of structure, मतलब कि नाम तो हमें पता लग रहा है कि ये नाम है स्टूडेंट्स के, लेकिन हमें ये इन नंबर वैल्यूज़ की तरफ, न्यूमेरिक वैल्यूज़ की तरफ देख के आइडिया नहीं हो रहा कि ये आखिर मार्क्स हैं तो किस चीज़ के मार्क्स हैं। अगर हमारे पास ये कोई अमाउंट लिखी हुई है तो ये किस चीज़ की अमाउंट है, हमें इस चीज़ का आइडिया नहीं हो रहा है। मतलब कि रॉ फैक्ट्स हैं और फिगर्स हैं, जिससे ये एक मीनिंगलेस फॉर्म है, हमें उसका पूरा मतलब नहीं पता लग चल रहा, तो ये हमारे पास एक डाटा है। उसके बाद इन्फॉर्मेशन हमारे पास आ जाती है। तो हमारे पास जो भी हमने डाटा कलेक्ट किया हुआ है ना, अब हमने उसको प्रोसेस करना है। Processed form of data is called information, ठीक है, ये इसकी डेफिनेशन है। Processed call processed form of data is called information. ये हमें एक यूज़फुल मीनिंग प्रोवाइड करता है, ठीक है। उसमें हमें यूज़फुल मीनिंग प्रोवाइड नहीं हो रहा था, वो मीनिंगलेस फॉर्म थी, लेकिन जो हमारे पास इन्फॉर्मेशन आती है ना, प्रॉपर इन्फॉर्मेशन, वो प्रोसेस होती है फॉर्म डाटा की। Data is used as input for processing and information is output of this processing, ठीक है। ये आप लोगों को एग्जांपल भी दी गई है कि सबसे पहले हम डाटा लेते हैं, उसको हम फिर करवाएंगे प्रोसेस, उसके बाद जो हमारे पास प्रोसेस्ड फॉर्म आएगी वो हमारे पास क्या कहलाएगी, इन्फॉर्मेशन। ये इसकी एक एग्जांपल दी गई है, जैसे कि वहाँ हमें नाम दिए गए थे, ये देखें उसके ऊपर उन्होंने नेम स्पेसिफिक कर दिए हैं, ठीक है। हमें ऊपर लिख भी दिया है कि रिजल्ट ऑफ क्लास स्टूडेंट्स, उसके बाद सीरियल नंबर भी दे दिया उन्होंने, ऊपर लिख भी दिया कि ये नाम है, ये इंग्लिश के मार्क्स हैं, ये केमिस्ट्री के मार्क्स हैं, ये कंप्यूटर के, और टोटल इतने बनते हैं और ग्रेड उनके इतने हैं। The above processed data convey the clear and proper meaning, ठीक है। हमें इस शीट की तरफ देख के, हम इसे मार्क शीट की तरफ देख के हमें प्रॉपर आइडिया हो रहा है कि ये किस चीज़ का डाटा हमें दिया गया, किस चीज़ की इन्फॉर्मेशन दी गई है। ये हमारे पास इन्फॉर्मेशन है। जो हमारे पास डाटा था वो हमारे पास प्रोसेस्ड फॉर्म नहीं होती थी, लेकिन इन्फॉर्मेशन हमारे साथ पास प्रोसेस्ड फॉर्म होती है डाटा की। ये एक डिफरेंस दिया गया है रॉ फैक्ट्स एंड फिगर्स। हमारे पास जो डाटा होता है वो रॉ फैक्ट्स एंड फिगर होता है, और लेकिन ये हमारे पास प्रोसेस्ड डाटा होता है। Does not give useful and proper meaning, लेकिन हमें ये यूजफुल और प्रॉपर मीनिंग भी देगा। इनपुट फॉर प्रोसेसिंग, ये हमारे पास प्रोसेसिंग के दौरान इनपुट दी जाती है डाटा, और आउटपुट जो हमें आती है वो हमारी इन्फॉर्मेशन होती है। Does not depend on information, ये हमारे पास इन्फॉर्मेशन के ऊपर डिपेंड नहीं करती, लेकिन जो हमारे पास इन्फॉर्मेशन होती है वो डाटा के ऊपर डिपेंड करती है। मतलब कि अगर हमारे पास डाटा होगा तो फिर हमारे पास रिजल्ट आएगा, अदरवाइज़ हमारे पास रिजल्ट नहीं आएगा। ह्यूज इन वॉल्यूम, ये मतलब कि बहुत ज़्यादा होती है वॉल्यूम में, बहुत ज़्यादा भी तो हम डाटा कलेक्ट कर लेते हैं ताकि हम इस तरह डाटा हमारे पास हो जाता है ताकि हमें पता भी नहीं लगता कि ये किस चीज़ का डाटा है। लेकिन हमारे पास जो इन्फॉर्मेशन होती है वो शॉर्ट फॉर्म होती है, मतलब एक समरी भी लिख देंगे तो हमें आइडिया हो जाएगा ये इस चीज़ की इन्फॉर्मेशन हमने कलेक्ट की थी, ठीक है। उसके बाद है हमारे पास मेटा डेटा क्या होता है। मेटा डेटा है हमारे पास।
Meta data can be defined as data about data, ठीक है। ये हमारे पास होता है डेटा का भी data. Meta data is called data about data. It is use to describe the properties and characteristics of some other data. मतलब कि हमारे पास किसी भी दूसरे डाटा की प्रॉपर्टीज़ को या उसकी करेक्टरिस्टिक्स को बयान करने के लिए हमारे पास जो फॉर्म होती है उसे क्या बोलते हैं, मेटा डाटा। इसमें हमारे पास ये आ जाता है describe the size, format and other characteristics of data. It is also include rules and constraint about data. मतलब कि ये हमारे पास एग्जांपल दी गई है। हमारे पास मेटा डाटा की सबसे पहले आप लोगों ने डेफिनेशन माइंड में रखनी है कि हमारे पास डाटा अबाउट डाटा। उसके बाद ये देखिए हमारे पास फील्ड नेम दिया गया है जिसमें इसमें हमने रोल नंबर लिख लिए हैं, ठीक है। रोल नंबर हमारे पास किस फॉर्म में होता है, इंटीजर फॉर्म में होता है। ये आप लोगों ने प्रोग्रामिंग के अंदर पढ़ा होगा कि हमने क्यों इंटीजर बोला है। रोल नंबर की लेंथ कितनी हो सकती है, तीन तक हो सकती है, या उससे ज़्यादा भी हमारे पास हो सकती है। उसके बाद उसकी डिस्क्रिप्शन आ जाएगी, उसके बाद उसके कॉन्स्ट्रेंट आ जाएंगे कि हमारे पास वैल्यू हमने कहाँ से देनी है, वन से लेके हंड्रेड तक की वैल्यू इसमें स्टोर करवानी है। उसके अलावा हमारे पास नेम आ जाता है, वो अल्फ़ाबेटिक फॉर्म में होता है हमारे पास, इसकी लेंथ हम फिफ्टी ले लेते हैं। उसके बाद इसमें नेम ऑफ स्टूडेंट आ जाएगा और उसके बाद इसकी हमारे पास कंस्ट्रेंट नहीं दिया गया, इसकी लेंथ नहीं दी गई कि आपने कितना इसे लेंथ ही रखना है या कितने इसमें करेक्टर्स आ सकें, ठीक है। उसके अलावा हमारे पास जो एड्रेस होता है वो भी हमारे पास किस फॉर्म में होता है, अल्फ़ाबेटिक फॉर्म में, अल्फ़ाबेटिक और न्यूमेरिक फॉर्म में। वो इस वजह से हम बोलते हैं क्योंकि हमारे पास एड्रेस के अंदर अल्फ़ाबेटिक भी करेक्टर्स आ जाते हैं और न्यूमेरिक करेक्टर्स भी आ जाते हैं। ये एग्जांपल्स हमें दी गई हैं, जैसे कि रोल नंबर है हमारे पास, ये हमारे पास इंटीजर फॉर्म में है, उसका नेम लिखा हुआ है ये हमारे पास करेक्टर फॉर्म में, उसका एड्रेस लिखा हुआ है ये हमारे पास करेक्टर फॉर्म में, ठीक है, अल्फ़ाबेट फॉर्म में। उसके बाद ईमेल दी गई है और उसका फ़ोन नंबर दिया गया। ये इसकी करेक्टरिस्टिक्स हैं। ये इसको कहेंगे कि ये हमारे पास एक डाटा था, डाटा अबाउट डाटा, मतलब कि हमारे पास ये एक डाटा हमने कलेक्ट किया है, ये किसका डाटा है, इन दोनों इन दोनों स्टूडेंट्स का। मतलब कि ईमेल जो है वो उन दोनों स्टूडेंट्स की दी गई है ना, ईमेल भी तो हमारे पास डाटा है, तो वो नेम भी हमारे पास डाटा है। तो ईमेल का डाटा जो होगा, नेम का डाटा, मतलब कि इसको हम बोलेंगे डाटा अबाउट डाटा। डाटे की भी आगे इंफॉर्मेशन, डाटा को मतलब कि एक्सप्लेन करने के लिए हमारे पास जो चीज़ होती है वो हमारे पास होता है मेटा डाटा, ठीक है। मतलब कि हमें एक सिंपल फॉर्म में पहले दिया गया था कि इस स्टूडेंट का नाम ये है, स्टूडेंट का रोल नंबर ये है, ठीक है, सिंपल एक ये फॉर्म दी गई थी। अब दूसरी फॉर्म के अंदर हमें उसे मज़ीद एक्सप्लेन करवाना है तो उसे बोलेंगे कि मेटा डाटा, हमें और डाटा कलेक्ट करना पड़ेगा कि इसका फ़ोन नंबर क्या है, इसका एड्रेस क्या है, तो ये हम इसे बोलेंगे कि ये हमारे पास मेटा डाटा है। उसके बाद है हमारे पास फाइल प्रोसेसिंग सिस्टम, मतलब कि हम इसे ट्रेडिशनल फाइल सिस्टम भी बोलते हैं। ये हमारे पास फाइल प्रोसेसिंग सिस्टम भी होता है, हम इसको डिस्कस कर लेते हैं। What is traditional file system? Traditional file system होता क्या है? Describe the problems faced in traditional file system. इसके अंदर जो प्रॉब्लम्स होते हैं हम उन्हें भी फेस करेंगे। ये हमारे पास क्वेश्चन राइज होता है इसमें।
ट्रेडिशनल फाइल सिस्टम होता है कि हमारे पास पहले, मतलब कि जब हम आ, हमारे पास कंप्यूटर का कॉन्सेप्ट नहीं था, ठीक है, हमारे पास कंप्यूटर नहीं आए हुए थे, तो पहले, बहुत पहले की बात है, पहले हमें जो भी डाटा वगैरह कलेक्ट करना पड़ता था, डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर आप लोग चले जाएं, वहाँ भी जो डिफरेंट डाटा वगैरह कलेक्ट करना पड़ता था वो मैनुअली फॉर्म में लिखते थे डाटा को, ना कि वो कंप्यूटर के अंदर सेव करते थे। बहुत बहुत बड़ी फाइल्स हो जाती थी हमारे पास फाइल्स की, ठीक है, हमारे पास बहुत बड़ी फाइल्स भी हो जाती थी। उसके अलावा फाइल को कैरी करना भी हमारे पास मुश्किल हो जाता था। उसके अलावा वो डाटा हम या किसी डिस्क में सेव करते थे या किसी टेप में सेव करते थे, ठीक है। वो हमारे पास इस तरह होता था कि डाटा को मैनेज करना बहुत मुश्किल हो जाता था। कस्टमर हमारे पास, जैसे बैंक्स की एग्जांपल ले लें, बैंक्स में सारा मैनुअल डाटा होता था। अगर आपने डाटा कलेक्ट करना भी है, किसी कस्टमर्स का डाटा आपने कैरी करना है, तो वो बहुत कैरी करने में मुश्किल होती थी। वो हमारे पास ट्रेडिशनल फाइल सिस्टम था, मतलब कि कोई भी हमारे पास कस्टमर भी आता जाए उसका डाटा हम सेव करते जाएं और वो हमारे पास सेव इस फॉर्म में होता रहे कि वो एक फ़ाइल्स का बंडल हमारे पास बनता रहे, उसको कैरी करना भी मुश्किल हो। ये हमारे पास ट्रेडिशनल फाइल सिस्टम था, क्योंकि हमारे पास तब कंप्यूटर का कॉन्सेप्ट नहीं था, हमें आइडिया नहीं था हमारे पास डाटाबेस होता क्या है, ठीक है, इसीलिए इसे बोलते हैं कि ये हमारे पास ट्रेडिशनल फाइल सिस्टम है। तो इसको each department define and implement the data needed for a specific. आपकी इसकी एग्जांपल ले लें, जैसे कि आपके है कंप्यूटर के डिपार्टमेंट, आपके यूनिवर्सिटी के अंदर डिपार्टमेंट बना हुआ है, एडमिन डिपार्टमेंट अलग बना हुआ है, वहाँ आपका अलग डाटा पड़ा हुआ होता था। फाइनेंस डिपार्टमेंट में चले जाएं आप, वहाँ आपका अलग डाटा पड़ा हुआ होता था। उसके अलावा आप चले जाएं इंफॉर्मेशन ऑफिस में, आपका वहाँ अलग डाटा पड़ा हुआ होता था। मतलब कि हर डिपार्टमेंट में अपने हिसाब से उसे मॉडिफाई किया हुआ होता था डाटा को, और उस तरह डाटा को कैरी करना बहुत मुश्किल होता था। मतलब कि अगर आपने एक दफ़ा नंबर चेंज करवाना है तो आपको तीनों डिपार्टमेंट्स के अंदर मूव करना पड़ता था कि हमें ये, हमारा ये नंबर हमने चेंज कर लिया, हमारा ये नंबर चेंज कर दें, ठीक है। आप पहले एडमिशन ऑफिस में चेंज करवाएंगे, उसके बाद आप फाइनेंस ऑफिस में चेंज करवाएंगे, उसके बाद इंफॉर्मेशन ऑफिस में चेंज करवाएंगे। इस तरह नहीं होगा कि आप एक में चेंज करवाएं सब में चेंज हो रहा है। तो इस तरह हमारे पास डाटा को मैनेज करना मुश्किल हो जाता था पुराने वक्तों में, जो वो हमारे पास ट्रेडिशनल फाइल सिस्टम था। तो आज तक का हमारा लेक्चर इतना ही था। होप सो आप लोगों को समझ आ गई होगी। हम उससे आगे जो है फर्दर आप डिस्कस करेंगे। ये बिल्कुल बेसिक चीज़ें हैं जो हमने इस लेक्चर में डिस्कस की हैं, ये आप लोगों ने पहले भी पढ़ी हुई होंगी। तो हम जो अपना नेक्स्ट लेक्चर है वो हम डिस्कस करेंगे। होप सो आप लोगों को इस लेक्चर की समझ आ गई होगी। अपना ख्याल रखिएगा।